आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। वाह, N H I, N H A I, National Highways Authority of India ने Guinness book of, sorry, Limca book of records में अपना नाम दर्ज करवा दिया है। मतलब करवा ही लेंगे क्योंकि 18 घंटे में 25 किलोमीटर रोड बना दी। आपको पता ही है N H A, N H A के बारे में, National Highways Authority of India Bharat की नोडल एजेंसी है। Ministry of road and transport के जितने भी प्रोजेक्ट्स है उसको इंप्लीमेंट करती है। नितिन गडकरी इस समय, अ, सड़क और परिवहन मंत्री हैं, ministry of road and transport minister. और नितिन गडकरी की बायोग्राफी मैंने कवर की है, उनका काम शानदार है। नितिन गडकरी एक ऐसे इंसान है कि पक्ष विपक्ष दोनों ही उनकी तारीफ करते हैं। अभी सीधी बात पे मैं उनका इंटरव्यू देख रहा था प्रभु चावला के साथ, उन्होंने दोबारा सीरीज शुरू की है और उनका मैं इंटरव्यू देख रहा था। बहुत ही सही तरीके से नप, नाप तोल के उन्होंने बात की। और एक चीज बहुत अच्छी लगी जो उन्होंने बोला कि देखिए ऐसा है, मैं जो बोलता हूं वो मैं करता हूं, है ना। जो भी मैंने बोला, जो भी टारगेट सेट किए वो मैंने किए। तो कुछ भी कहिए कि हमारी रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री बढ़िया काम कर रही है। तो NHAI के खाते में एक और उपलब्धि आ गई, 25 किलोमीटर रोड उन्होंने 18 घंटे में बना दी। क्या बात है, ये रिकॉर्ड है। लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स जो है वो भारत के रिकॉर्ड्स को रजिस्टर करता है। 1990 में कोका कोला इंडिया ने इसको फाउंड किया था। तो जो भी Indians in the field of academic, science, literature, किसी भी चीज में, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म करते हैं तो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज हो जाता है। वो गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स अलग है, वो दुनिया के बारे में देखता है। ये यूपीएससी है और ये हमारे कोर्सेज हैं, आप इसको जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, मुझे यहाँ पे फॉलो करें। तो नया रिकॉर्ड है ये, 25.54 किलोमीटर सिंगल लेन स्ट्रेच, 4 लेन का वर्ग था, अ, वर्क था सोलापुर विजयपुर हाईवे का। 18 घंटे में 25 किलोमीटर खींच ले गए, बना दिए 25 किलोमीटर। 4 लेन का वर्क था तो एक लेन पूरा 25 किलोमीटर का स्ट्रेच सिर्फ और सिर्फ 18 घंटे में बना दिए। क्या बात है। यहां पे 18 घंटे में रोजमर्रा के काम नहीं पूरे, 18 घंटे क्या मतलब 24 घंटे में भी रोजमर्रा के काम नहीं पूरे हो-, होते हैं, इतना बड़ा काम इन्होंने पूरा कर लिया। तो ये जो है single lane of 4 lane stretch of 25.54 Vijaypur Solapur N H 52 18 घंटे में पूरा किया। और यहां पे नितिन गडकरी ने खुद बोला है कि इतना जल्दी वर्क जो पूरा किया है ये लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में ऐड होगा। और मैं हर किसी को, सारे वर्कर्स को, प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स को कॉन्ग्रेचुलेट करना, कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं। जो कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं। देखिए हाईवेज इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि हम टाइम को कम कर सकें। सिटी से जाएंगे, सिटी से जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा भीड़ भाड़ में होते हुए। हाईवे से चले जाओ, क्या है कि, अ, कई बार सिटी में भी फ्लाईओवर्स आपने देखे होंगे, बहुत रश वाली जगह है, ऊपर से फ्लाईओवर बना दिया, टाइम बहुत कम, जहां पे नीचे जाम लगता था फ्लाईओवर से जाम नहीं लगेगा और बहुत ही जल्दी आप पहुंचोगे। तो ये जो हाई डेंसिटी ट्रैफिक कॉरिडोर है, बंगलुरु, चित्रदुर्ग, विजयपुर, सोलापुर, औरंगाबाद, धुले, इंदौर, ग्वालियर, यानी कि एक तरीके से नॉर्थ इंडिया को साउथ इंडिया से कनेक्ट करने वाला है। गडकरी के हिसाब से लगभग 500 employees of the contractor company काम किया इसमें। देखिए ये प्रोजेक्ट पूरे कैसे होता है, कॉन्ट्रैक्टर, ठेकेदार, आपने सुना होगा जो ठेके पे काम लेते हैं, काम सरकार, सरकार प्रोजेक्ट पास करती है, NHAI इंप्लीमेंट करती है। कैसे? थ्रू कॉन्ट्रैक्टर्स, बिडिंग होती है, सबसे बढ़िया जिसका कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको फिर बुलाया जाता है। जैसे 10 कंपनी है, 10 कंपनी ने बोला हम आपका काम कर देंगे, तो सरकार को जिसकी सबसे बढ़िया लगी, जिसका ऑफर सबसे बढ़िया लगा, तो सरकार बोलेगी कि आप हमारा काम शुरू कर दो, और जो भी पैसा आता है फिर उनको दिया जाता है कॉन्ट्रैक्टर्स को, और उसके बाद कॉन्ट्रैक्टर्स, फिर सरकार का काम खत्म। ये कॉन्ट्रैक्टर्स जो है जिनकी खुद की कंपनीज होती हैं, इनके एम्प्लॉयज जो हैं ये आ, काम शुरू करते हैं। सरकारी ठेकेदार बहुत इंपॉर्टेंट होता है और बड़ा मुश्किल से लाइसेंस भी बहुत ज्यादा मुश्किल से मिलता है। बहुत लोग पीछे पड़े रहते हैं कि यार एक बार सरकारी ठेकेदार हो जाए, जो सरकार पुल बना रही है, जो भी प्रोजेक्ट कर रही है, अगर हमने वो ले लिया तो यार बल्ले बल्ले बहुत पैसा कमाएंगे। लेकिन ठेकेदारी में भी बहुत ज्यादा कंपटीशन है। मेरे कुछ दोस्त है दोस्तों जो ठेकेदार हैं, वो बताते हैं कि यार बड़ी हालत खराब रहती है। बट एनीवे, यहां पे जो कॉन्ट्रैक्टर कंपनी है बहुत ही जबरदस्त तरीके से उन्होंने काम किया है और बहुत ही मेहनत, मेहनत तो लगी होगी ना, जब 18 घंटे में 25 किलोमीटर पूरा कर लिया। तो यहां पे बोलते हैं कि मैं नेशनल हाईवेज अथॉरिटी के प्रोजेक्ट मैनेजर और ऑफिसर्स को भी कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा। ये नितिन गडकरी का ऑफिशियल बयान है, ट्विटर से उन्होंने ट्वीट किया। उसके बाद एक ऑफिशियल ने यह बोला है कि जो पच्चीस पॉइंट फाइव फोर, पच्चीस पॉइंट पांच चार किलोमीटर का ये जो स्ट्रेच है, यह 18 घंटे में पूरा हुआ, लेकिन ये एंड टू एंड नहीं है, ये 5 डिफरेंट प्लेसेस पे एट द सेम टाइम हुआ है। मतलब एक ही, एक ही को नहीं पूरा किया गया, 5 डिफरेंट प्लेसेस उसको ऐड करके 25.54। और फिर उसने ये बोला है कि, अ, शुरुआत में क्या था कि हमने सोचा कि 20 किलोमीटर का स्ट्रेच सिंगल लेन हम बनाएंगे 12 घंटे में, लेकिन बाद में 5.5 किलोमीटर हमने और जोड़ दिए और उसके बाद इसको 6 घंटे बनाने में और लगे। ठीक है, सोलापुर विजय हाईवे की बात करते हैं तो ये नेशनल हाईवे है जो महाराष्ट्र को कर्नाटक से कनेक्ट करता है। ये 4 लेन रोड है, सोलापुर और विजयपुर के बीच में कंस्ट्रक्ट की जा रही है। इस रोड के बीच में 6 फ्लाईओवर भी होंगे। अब जैसा कि मैंने बताया कि ये बड़ा ही ट्रैफिक वाला है, ये मतलब हिसाब किताब जब ये बनेगा तो ट्रैफिक काफी रिड्यूस हो जाएगा, सीधा फ्लाईओवर से निकल जाओ। तो अभी 110 किलोमीटर का जो सोलापुर विजय हाईवे है वो प्रोग्रेस में है और ये जो वर्क है ये अक्टूबर 2021 तक, मतलब इसी साल अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगा, ये नितिन गडकरी ने बोला है।
उसके बाद कर्नाटक के deputy chief minister Govind Karjol ने यह बोला है कि ये बेंचमार्क सेटअप करने वाला है जो कि प्रोजेक्ट आने वाले हैं। ये तो है ही है। देखिए, जब सरकार, कंपटीशन इज इंपॉर्टेंट, हालांकि मेरे हिसाब से कंपटीशन इज फुलिश, लेकिन कंपटीशन इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको ग्रो करता है, है ना। यहां पे कंपटीशन बड़ा अच्छा है क्योंकि अगर सरकारें, सरकार के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स कंपीट करेंगे और कंपनीज भी कंपीट करेंगी एक दूसरे से, तो आप सोचिए कितना मजा आएगा। अब जैसे इन्होंने इतने कम टाइम में इतनी बड़ी रोड बना दी, अब आने वाले समय में जब ऐसे प्रोजेक्ट आएंगे तो ये एक रिवॉर्ड है कि हम इससे कम टाइम में बना के दिखाएंगे। अब हालांकि वो जल्दी का काम शैतान का होता है, बट ये एक बेंचमार्क है। तो ये भी बोलते हैं कि मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा सारे टीम मेंबर्स को जिन्होंने काम किया। और उसके बाद वर्क को, इस काम को रमेश जिगा जिनागी ने लॉन्च किया था, जो कि यूनियन मिनिस्टर स्टेट के। उन्होंने बोला कि ये जो कॉरिडोर है वो साउथ इंडिया को नॉर्दर्न इंडिया से कनेक्ट करता है और ये अल्टरनेट रूट है नॉर्थ साउथ कॉरिडोर का। फिर जो development of 4 lane with the bypass of Solapur, Bijapur and the construction of 6 flyovers, जैसा कि मैंने बताया ट्रैवल टाइम को बहुत ज्यादा रिड्यूस करेगा, व्हीकल ऑपरेटिंग कॉस्ट को बहुत ज्यादा रिड्यूस करेगा। ट्रैफिक में सबसे ज्यादा गुस्सा आती है कि पेट्रोल बहुत ज्यादा फूकता है, टाइम रिड्यूस होगा तो आपकी कॉस्ट भी रिड्यूस होगी और इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट भी होगा। अभी ये 5 डिफरेंट स्ट्रेचेस में काम चल रहा है। अब आप देख सकते हैं कर्नाटक हो गया, कर्नाटक में ही है ये, धुलकेर, होराटी, टांडा और तिडागुंडी, और बाकी दो जो है वो महाराष्ट्र में है। वर्क जो है that was carried out by N H I, NHAI project director Sanjay Kadam, IGM director Venkatesh Rao, IGM team leader K Siddanagowda. पिछला जो World Record आप देख ही सकते हैं कि, uh, it was created for the laying of pavement quality concrete PQC जिसको बोला जाता है, for a 4 lane highway of 2580 metre length within 24 hours. अब, uh, ये जो इसकी जो टोटल कॉस्ट है अठारह सौ उन्यासी, वन एट एट नाइन, नहीं उन्यासी, हाँ ठीक तो है, 1889 करोड़, ठीक है, इतनी कॉस्ट आई है इसकी। 2017 में इसको लॉन्च किया गया था और तब इसको अप्रूव किया गया था बेसिकली सोलापुर विजयपुर सेक्शन को अंडर नेशनल हाईवे 52 कनेक्टिंग महाराष्ट्र एंड कर्नाटक। तो ये लेक्चर था दोस्तों, बहुत अच्छी बात है हमारे लिए भी, ऐसे ही रोड बनते रहें, रेलवे लाइंस बनते रहें, मजा आएगी हमको भी, ट्रैवल करने में आसानी होगी। एक टेलीग्राम चैनल है मेरा, 13,500 सब्सक्राइबर है, आप इसको जरूर ज्वाइन करें। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.